आज के इस वीडियो में जानते हैं कि Stress kya hota hai, प्रतिबल kya hota hai। प्रतिबल के बारे में इस वीडियो में हम अच्छे से जानेंगे। ये हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम कोई भी देख सकते हैं, उनको अच्छे से समझ में आएगा। Stress, प्रतिबल, जब किसी बॉडी पर एक्सटर्नल फोर्स, अब चलिए इसको हम डायग्राम के माध्यम से समझते चलते हैं और हम आपको बताते चलते हैं कि डिफिनीशन क्या कह रहा है। मान लीजिए कह रहा है ना कि जब किसी बॉडी पर एक्सटर्नल फोर्स, पहले एक बॉडी बना लेते हैं। मान लीजिए ये आपका बॉडी है, बॉडी है। अब देखिए बॉडी पर एक्सटर्नल या बाह्य बल अप्लाई किया जाता है तो बॉडी का मटेरियल रेजिस्टेंस पैदा करता है। तो ये पहले हम क्या करते हैं कि इस पे बाह्य बल अप्लाई करते हैं। मान लीजिए इस बॉडी को धक्का मारते हैं, ऐसे अंदर की तरफ धक्का मारेंगे तो ये क्या करेगा कि ये कह रहा है कि बॉडी का मटेरियल रेजिस्टेंस पैदा करता है। तो इधर से हम जितना बल लगा रहे हैं बाहर से, तो ये अंदर से उतने ही अपोजिट में बल लगाएगा। ये क्या है, बॉडी है, बॉडी है। अब ये कह रहा है जब किसी बॉडी पर एक्सटर्नल मतलब फोर्स, बाह्य बल अप्लाई किया जाता है, बाह्य बल अप्लाई किए तो बॉडी का मटेरियल एक रेजिस्टेंस पैदा करता है। रेजिस्टेंस का मतलब होता है विरोध करना, जो बल लगाया गया ना उसी का विरोध करता है। Stress का कहने का मतलब यही है, किसी बॉडी पर बल लगाएंगे तो उसका विरोध करेगा। एक्सटर्नल लोड लगाए तो बॉडी द्वारा इंटरनल लोड अप्लाई होता है जिससे रेजिस्टेंस पैदा होता है। अब देखिए विरोध करता है, यह रेजिस्टेंस फोर्स लगाए गए फोर्स के इक्वल होता है। समझ रहे हैं, जितना लगाया गया है फोर्स इस पे उतना ही इक्वल से अंदर से बॉडी द्वारा अंदर से फोर्स लग रहा है कि हमारे लगाए गए बाहरी फोर्स का विरोध कर सके। या इसका दूसरा डिफिनीशन है कि प्रति इकाई एरिया पर लगने वाला बल, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल Stress कहलाता है। ये तो आप पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो इसको अच्छे से समझ गए कि ये कोई बॉडी है, जब इस पे बाह्य बल लगाते हैं तो बॉडी द्वारा इंटरनल फोर्स लगता है जिससे रेजिस्टेंस पैदा होता है। मतलब बॉडी इंटरनल फोर्स लगाएगा ही। Stress का कहने का मतलब यही है कि इस हमारे फोर्स लगाने से इस बॉडी में, इस बॉडी में डिफ्लेक्शन उत्पन्न नहीं होगा। क्या समझे, इस बॉडी जो है इस पे डिफ्लेक्शन उत्पन्न नहीं होगा हमारे फोर्स लगाने से। क्यों? क्योंकि अंदर से इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स लगा रहा है बॉडी। प्रतिबल को हम सिग्मा से डिनोट करते हैं, सिग्मा इसको बोलते हैं, सिग्मा, सिग्मा बोलते हैं, सिग्मा बोलते हैं। और देखिए सिग्मा बराबर, सिग्मा बराबर ये होता है फोर्स अपॉन, फोर्स अपॉन में एरिया।
एरिया, फोर्स अपन में एरिया। सिग्मा बराबर क्या होता है, फोर्स अपन में एरिया। अगर आपसे कोई पूछे stress equal to force upon में एरिया, अब इसका आपका यूनिट पूछा जाता है, यूनिट के लिए क्या करेंगे, आप जानते हैं कि फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन। अब पर न्यूटन पर, अब एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो I hope इस वीडियो को आप समझ गए होंगे। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।